दोस्तों israel और हमास की जंग ने तो हर किसी के रूह कपा दी है। आखिर क्या होगा जब इन दोनों के बीच ऐसी ही लड़ाई चलती रहेगी? आखिर कैसे भारतीय सेना के 900 जवान israel में फंसे हुए हैं? भारतीय सेना के जवान वहां कर क्या रहे हैं और आखिर क्यों भारत उन्हें वापस नहीं ला रहा है? तो चलिए हम आपको बताते हैं आज के इस वीडियो में। दोस्तों, इस वक्त गाजा, israel और लेबनान में लड़ाई चल रही है। israel को दोनों तरफ से घेरा गया है, लेकिन इसके बावजूद भी israel दो तरफा वार करने में सक्षम है। इसी बीच लेबनान बॉर्डर पे नौ सौ भारतीय सैनिक फंसे हुए हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर ये भारतीय सेना यहाँ कर क्या रही है। इसे समझने के लिए हमें इतिहास में जाना होगा। ये तारीख थी 11 मार्च 1978 की। इस दिन फिलिस्तीन की आर्मी ने सैंतीस इजरायलियों की जान ले ली थी। ये हमला उस जगह पे हुआ था जो लेबनान से बिल्कुल सटा हुआ है, जिसके बाद israel ने भी हमला किया। israel की आर्मी लेबनान में घुस गई। लेबनान के दक्षिण में है लेबानी नदी और इसी नदी के किनारे पीएलए का ठिकाना था। israel ने लक्ष्य बना लिया था कि इस बार उन्हें जड़ से खत्म कर देंगे। इजरायली फौज इस जंग में बहुत ही बहादुरी से लड़ी और उन्होंने लेबनान के दक्षिणी इलाके में कब्जा कर लिया, जिसके चार दिन बाद लेबनान यूनाइटेड नेशन पहुंच गया। लेबनान ने वहां जाकर कहा कि पीएलए से उनका कोई रिश्ता नहीं है और israel झूठ बोल रहा है, israel ने हमारी जमीन कब्जा कर ली है। 19 मार्च को यूएन ने एक रिजोल्यूशन पास किया। इस रिजोल्यूशन में israel से कहा गया कि आप लेबनान के हिस्से से अपनी फौज को वापस बुला लीजिए। साथ ही साथ israel से ये भी कहा गया कि युद्ध को तुरंत ही रोक दो। israel को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। यही वजह है कि अपनी फौज वापस बुलाने में israel ने बहुत समय लगा दिया। करीब दो साल बाद israel ने अपनी फौज वापस बुलानी शुरू कर दी। लेबनान और israel के बीच बहुत लंबी लड़ाई चली थी, इसीलिए इन दोनों देश के बीच का बॉर्डर गायब हो चुका था, जिसके बाद इन दोनों देशों के बीच बॉर्डर को लेकर विवाद शुरू हो गया। यूएन ने इस काम के लिए दोनों देशों को बुलाया, लेकिन लेबनान ने इसमें हिस्सा लेने से मना कर दिया, जिसके बाद यूएन को ही ये जिम्मेदारी उठानी पड़ी। जिसके बाद israel और लेबनान के बीच एक बाउंड्री खींची गई। इस बाउंड्री को लाइन दिया गया ब्लू लाइन। इसे युद्ध शांति की लाइन कहा जाता है। इसकी लंबाई थी कुल 120 किलोमीटर। अगर आप इस ब्लू लाइन के पास जाएंगे तो आपको अपने ही जैसे कई सारे चेहरे देखने को मिलेंगे। दरअसल ये चेहरे भारतीय लोगों के हैं। इन लोगों के शरीर पे भारतीय सेना के यूनिफॉर्म होते हैं। सीने पे तिरंगा लगा होगा, जिससे ये पहचान होती है कि ये भारतीय सेना के जवान हैं। साथ ही ये नीले कलर के बुलेट प्रूफ जैकेट में होते हैं और सिर पे इनके इसी रंग का हेलमेट होगा। इन दोनों ही नीले रंग की चीजों पे दो अक्षर लिखे होंगे जो कि पूरी दुनिया में पहचाने जाते हैं। ये अक्षर है यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशन। दरअसल भारतीय सेना के ये जवान यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग के साथ काम करते हैं। जब israel और लेबनान के बीच लड़ाई हुई थी तब यूनाइटेड नेशन ने अपनी पीस कीपिंग फोर्स को यहाँ बैठा दिया था। ये यूनिट आज भी यहाँ कायम है। इस यूनिट में भारतीय सेना के 900 जवान हैं। भारतीय सेना के अलावा स्पेन, इटली, तुर्की और चाइना की सेना भी यहाँ तैनात है। यहाँ पे कुल दस हजार से भी ज्यादा जवान मौजूद हैं। ये सभी सैनिक एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं। अब यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर इनका काम क्या है। दरअसल ये सेना israel और लेबनान के बीच बॉर्डर पे रहती है। इनका काम होता है israel और लेबनान के बीच एक उचित दूरी बनाकर रखना, ताकि israel की सेना ना तो लेबनान में घुसे और ना ही लेबनान की सेना israel में घुसे।
अगर ये सैनिक यहाँ से हट जाएंगे तो इसराइल लेबनान में घुस सकता है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि हिजबुल्लाह के लड़ाके ही इसराइल में घुस जाएं। इन जवानों को इस मोर्चे पे शांति के लिए बने रहना बहुत जरूरी है। अब जान लीजिए कि यूनाइटेड स्टेट पीस कीपिंग सेना होती क्या है। दरअसल इनका काम होता है इलाके में शांति बनाए रखना। इन्हें खास तौर पे उन जगहों पे ही लगाया जाता है जहाँ पे अशांति हो। इन्हीं सेनाओं की मदद से यूएन दोनों देशों की एक्टिविटी पे नजर रखती है। इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से पीस कीपिंग फोर्स न्यूट्रल होती हैं, वो किसी का भी पक्ष नहीं लेती हैं। अगर पीस कीपिंग फोर्स पे किसी अन्य देश ने हमला कर दिया तो इसे वॉर क्राइम माना जाएगा। अब ऐसा नहीं है कि पीस कीपिंग फोर्स केवल यूनाइटेड नेशन के ही पास है, बल्कि नाटो, यूरोपियन यूनियन और अफ्रीकन यूनियन के पास भी है, लेकिन सबसे प्रभावशाली फोर्स यूएन की है। अब सवाल ये है कि आखिर पीस कीपिंग फोर्स को बनाने की जरूरत ही क्यों पड़ी? तो इसका जवाब छुपा है वर्ल्ड वॉर टू में। जिन देशों ने वर्ल्ड वॉर टू को जीत लिया और जो उस वक्त ताकतवर देश थे, वो ये चाहते थे कि दोबारा वर्ल्ड वॉर ना हो, इसलिए उन्होंने यूएन बनाया। इसी दौरान जो देश गुलाम थे उन्हें आजाद भी करना शुरू कर दिया, लेकिन इस चीज ने एक नए मामले को जन्म दिया और वो था सीमा विवाद। जैसे कि भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ, वैसे ही चीन और ताइवान के बीच, रसिया और अन्य देशों के बीच, साथ ही साथ इसराइल और अरब देशों के बीच। यही वजह थी कि यूनाइटेड स्टेट ने पीस कीपिंग फोर्स का गठन किया ताकि सीमा विवाद को सॉल्व किया जा सके और सीमाई इलाकों में शांति बनाई जा सके।